चलिए आज का ये पाठ हम स्टार्ट करते हैं। चतुर्थ है पाठ है, पूरे को समझते हैं, पढ़ते हैं। चलिए ये रहा हमारा चतुर्थ पाठ।
आपके अपने YouTube channel Lakhan Mali में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चाहे आप कहीं पर भी रह करके तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, हम आपको उपलब्ध करवा रहे हैं संस्कृत की सारी क्लासेज। इससे पहले भी हमने बहुत सारे पाठ आपको उपलब्ध करवा दिए हैं। अब हमारा यहाँ पर चतुर्थ पाठ कर्म गौरवम, ये वाला पाठ आपका चल रहा है। इसमें लगातार आपको क्लासेज मिल रही हैं। जितने भी बारहवीं क्लास के संस्कृत के स्टूडेंट हैं, आप बिल्कुल भी निश्चिंत होकर के रहिए, अच्छे से तैयारी करिए, आपको कहीं भी कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। हम आपके साथ हैं, पूरी तरीका से हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत करिए। कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी आपका सवाल होता है तो आप हमें कमेंट में जरूर सवाल अपना रखें, जिससे कि मैं आपके हर सवाल का जवाब दे सकूं। दोस्तों चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले दोस्तों हमने आपको दो श्लोक इसमें अच्छे से समझा दिए हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे तीसरे श्लोक से आगे पढ़ेंगे। लगभग इसमें चार या पांच श्लोक मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। मैं लगभग 30 से 40 मिनट का ये वीडियो आपका बनाऊंगा दोस्तों, ज्यादा लंबा भी ठीक नहीं रहता। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास शुरू कर लेते हैं। देखिए स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये हमारा तीसरा श्लोक है। तीसरे श्लोक को हम पढ़ेंगे। देखो हमने आपको पहले भी कहा कि हम जो श्लोक पढ़ाते हैं या कोई भी पाठ हम पढ़ाते हैं तो उसके हमारे कुछ स्टेप होते हैं। सबसे पहले मैं आपको वाचन बताऊंगा, इसका वाचन कैसे करते हैं, इसके बाद में संधि विच्छेद इसका हम बताएंगे, इसके बाद में इसका हम अन्वय बताएंगे आपको, इसके बाद में इसके शब्दों के अर्थ बताएंगे और उसके बाद में अनुवाद बताएंगे। ये हमारे पांच चरण होते हैं किसी भी श्लोक को पढ़ने के लिए। तो चलिए हम एक एक को यहां पर आपको बता देते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसका हम उच्चारण करेंगे। देखिए सबसे पहले आप उच्चारण करेंगे, देखिए मेरे साथ में आप लोग बोलेंगे। न कर्मणामनारंभान नैष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते न च संन्यसनादेव सिद्धिं समधिगच्छति। देखिए दोस्तों कितना अच्छा श्लोक है। तो देखिए दोस्तों अभी हमने बोल के बताया, देखिए लिखा हुआ है ने कर्मणा मनारंभान नैष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते न च संन्यसनादेव सिद्धिं समधिगच्छति। ये हमारा श्लोक है तीन नंबर का। ये तो हमारा वाचन हो जाता है। अब इसके बाद में हम वाचन के बाद में हमारा दूसरा स्टेप होता है संधि विच्छेद का या फिर पद विच्छेद। इसमें जहां जहां पर पदों का विच्छेद हो सकता है हम आपको वहां पर विच्छेद करके बताएंगे, क्योंकि विच्छेद करने से ही हम इसका अर्थ कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमारा पद है न।
यहाँ पर ये हमारा सिंगल पद है। इसके बाद में हमारा दूसरा, ये देखिए इतना बड़ा पद है, इसमें हमें विच्छेद करने हैं, इसमें हमें टुकड़े करने की आवश्यकता होगी। तो कैसे होंगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस पूरे शब्द को हम तीन जगह विभक्त करके आपको बता रहे हैं, तीन टुकड़े इसके होंगे। कैसे कैसे होंगे चलिए मैं यहां नीचे लिखकर बता रहा हूं। कर्मणा, कर्मणाम ऐसे लिखा जाएगा सबसे पहले तो कर्मणाम ऐसे एक हो गया कर्मणाम अनारंभाद, अनारंभाद, ये दूसरा पद हो गया कर्मणाम अनारंभाद। तीसरा है नैष्कर्म्यम, कौन सा है नैष्कर्म्यम। नीचे लिख रहा हूं मैं, थोड़ा सा स्पेस कम है इसलिए, नैष्कर्म्यम ऐसे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहां पर मैंने तीन आपको शब्द बताए हैं। एक हो गया ये आपका दो नंबर पे हो गया, ये आपका तीन नंबर पे हो गया। ये तीनों को यदि आप मिलाते हैं तो ये वाला आपका पद बन जाता है, जो बड़ा सा पद दिखाई दे रहा है। ऐसे ही आपको बोलना होगा, कर्मणाम अनारंभाद नैष्कर्म्यम, ऐसे। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर मैंने आपको ये बता दिया, यहां तक का पद बता दिया है। अब हमारा आगे जो पद है वो है पुरुषो अश्नुते। यहां पर दो पद हैं हमारे, दोनों को मैं अलग-अलग लिख के बता रहा हूं। नीचे देखिए आप, एक तो है इसमें पुरुष है ऐसे, और दूसरा पद है अश्नुते, इस तरीका से है। ये दोनों से मिलकर के बना हुआ है पुरुषोश्नुते, ठीक है ना। यहाँ पर ये आप देख पा रहे हैं जो एस का सा चिन्ह लग रहा है, इसको हम अवग्रह कहते हैं। क्या है, आधा ए होता है, इसको हम अवग्रह संधि कहते हैं। और पुरुष है अश्नुते, ऐसे आप इसका विच्छेद करेंगे, ठीक है ना। आगे चलिए, आगे देखो हम अगली लाइन में चलते हैं। मैं इसमें नीचे से यहाँ पर साफ कर देता हूँ, एक लाइन हमारी कंप्लीट हो जाती है। आप नोट कर सकते हैं, नीचे है न और च, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सिंगल सिंगल हमारे पद हैं। इसके बाद में है हमारा संन्यसना देव, ये है हमारा, देखो यहां पर हमें विच्छेद करना होगा, यहां पर आपको विच्छेद करने की आवश्यकता है। संन्यसनात एव, संन्यसनात एव, ऐसे आप लिखेंगे। देखो सन्य, सन्य सनात, संन्यसनात एव, ऐसे है, संन्यसनात एव है। तो यहां पर आप क्या करेंगे, जस्त संधि कर लेंगे, तय के स्थान पर द हो जाएगा तो बन जाएगा संन्यसनादेव, ऐसे बन जाएगा कि नहीं? सन्यसनादेव, ऐसे आप बना लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, इसको मिटा देते हैं। चलिए मिटा रहा हूं इसको मैं। अब देखो आगे हमारा पद है यहां सिद्धिम, एक ही पद है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में समधिगच्छति, समधिगच्छति एक ही पद है, सम उपसर्ग में अधिगच्छति जोड़ दिया है तो सम उपसर्ग है और अधिगच्छति आपका एक दूसरा पद है। ऐसे करके आपको यहां मैंने सारे ही पदों का विच्छेद करके बता दिया, जहां पर सार्थक विच्छेद हो सकता है मैंने सारे ही पद आपको बता दिए, ठीक है ना। अब चलते हैं हम अन्वय की तरफ चलते हैं बच्चों। अब हमारा जो अगला स्टेप है वो है अन्वय का। अब मैं आपको अन्वय बता रहा हूं इसी के अंदर, ठीक है ना, और मैं नीचे स्क्रीन पर लिखा हुआ भी दिखा दूंगा आपको, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले आपको अन्वय में लिखना है पुरुष है, एक नंबर पे लिखना है पुरुष है। इसके बाद में लिखना है कर्मणाम, ये दो नंबर पे लिखना है कर्मणाम, और फिर लिखना है अनारंभात, अनारंभात, ठीक है ना। तो ये दो नंबर ही मान लो इसको भी, कर्मणाम अनारंभात नैष्कर्म्यम, ये इसके बाद में नैष्कर्म्यम आएगा। तो ये पूरा का पूरा पद आप दो नंबर पे लिखेंगे, कहने का मतलब ये है, लेकिन इसको आप अलग अलग टुकड़े करके लिखेंगे, जैसा कि मैंने आपको विच्छेद करके बताया था। ऐसे टुकड़े करके लिखना है आपको। जब भी हम अन्वय करते हैं तो अन्वय में आप जितने भी पद हैं जहां पर मतलब टुकड़ा हो सकता है, विच्छेद हो सकता है, वहां विच्छेद करके ही लिखा जाना चाहिए। तो जैसे आपको हमने बताया पुरुष है, पुरुष है एक अलग हो गया। इसके बाद में आपको लिखना है कर्मणाम अलग हो गया। इसके बाद में लिखना है अनारंभाद अलग हो गया। इसके बाद में नैष्कर्म्यम, ऐसे आपको लिखना है। इसके बाद में लिखना है न, तीन नंबर पे आपको न लिखना है, जो फर्स्ट में लिखा हुआ है न। इसके बाद में न के बाद में लिखना है अश्नुते, ये आपको चार नंबर पे लिखना है अश्नुते। ऐसे करके हमारी पहली लाइन कंप्लीट हो जाती है। पहली लाइन का अन्वय आपका पूरा हो चुका है। मैं पहली लाइन के अन्वय को बोल रहा हूं। देखो, सबसे पहले एक नंबर वाला पद बोलना है, फिर दो नंबर का पद बोलना है, फिर तीन नंबर का, फिर चार नंबर का पद आपको लगातार बोलना है। मैं बोल के बता रहा हूं। पुरुष है, कर्मणाम, अनारंभाद, नैष्कर्म्यम, न अश्नुते, ऐसे। ठीक, आगे चलिए। आगे मैं आपको जो हमारी दूसरी लाइन है उसको बता रहा हूं। इसमें आप दूसरी लाइन में लिखेंगे ने चे, ने चे सन्य सना देव, यो की तो आ जाएगी। इसके बाद में सिद्धिम समधिगच्छति। नीचे की जो पूरी की पूरी लाइन है फ्रेंड्स, वो यूं की तो आ जाएगी, कोई भी इसमें परिवर्तन नहीं करना है, क्योंकि पूरी लाइन में सीधे सीधा अर्थ निकल रहा है, इसमें आगे पीछे कहीं भी रखने की आवश्यकता नहीं है। जैसा लिखा हुआ है उसका सीधा अर्थ निकल रहा है।
अन्वय में हम यही तो करते हैं, उसका अर्थ बैठाते हैं, एक वाक्य बनाते हैं जिससे कि उसका एक सही अर्थ हमें प्रकट हो जाए। तो यहाँ पर इस वाक्य में यूँ की तो अर्थ निकल रहा है, इसलिए आपको यूँ की तो उतार देना है, केवल आपको विच्छेद करना होगा जहाँ हमने आपको विच्छेद बताया था। तो ऐसे करके हमारा अन्वय हो जाता है। मैं पूरे अन्वय को एक साथ बोल के बता रहा हूँ और स्क्रीन पर लिखा हुआ दिखा रहा हूँ। देखिए, पुरुषः कर्मणाम अनारंभाद नैष्कर्म्यम न अश्नुते न च संन्यसनादेव सिद्धिम समधिगच्छति। इस तरह से हमारा यहाँ पर अन्वय हो जाता है, ठीक है ना? इस तरह अन्वय हो जाता है हमारा। अब देखो आगे हम देखते हैं, इसमें अन्वय के बाद में हमारा जो अगला स्टेप होता है वो होता है शब्दों के अर्थ का, यानी शब्दार्थ आपको हम यहाँ पर बताने वाले हैं। तो जितने भी हमारे शब्द हैं उनका मैं आपको शब्दार्थ यहाँ पर बता रहा हूं। चलिए, सबसे पहले है हमारा न। न का मतलब होता है नहीं, ठीक है, एकदम आसान सा है। इसके बाद में है कर्मणाम, दूसरा हमारा पद है कर्मणाम। कर्मणाम का मतलब है यज्ञादि कर्मों के, ठीक है, या फिर कह सकते हैं शास्त्र विहित कर्मों के, ऐसा इसका अर्थ होगा। आगे है इसमें अनारंभात, क्या है अनारंभात? इसका मतलब है न करने से या न आरंभ करने से, ऐसा इसका अर्थ है, ठीक है ना। आगे है नैष्कर्म्यम। नैष्कर्म्यम का मतलब है निष्काम भाव को, निष्काम भाव को नैष्कर्म्यम का मतलब होता है, ठीक है ना, या फिर कह सकते हैं निष्कर्मता को, समझ गए ना, ऐसे। इसके बाद में है पुरुष यानी पुरुष, फिर है अश्नुते। अश्नुते का मतलब होता है बच्चों प्राप्त होता है, अश्नुते यानी प्राप्त होता है, ठीक है ना, और स्टार्टिंग में न का मतलब नहीं, ऐसे। तो हमारी पूरी लाइन में जितने भी शब्द हैं मैंने एक एक शब्द का अर्थ बता दिया है आपको। आगे चलो, अगली लाइन में फिर न आ रहा है, न यानी नहीं होता है, च यानी और होता है, सन्यसनादेव है, ये हमारा एक पूरा हमने पद को ले लिया एक साथ। इसका अर्थ हो जाएगा कर्मों को त्यागने मात्र से ही, ए यानी है ही होता है, तो कर्मों को त्यागने मात्र से ही, ऐसा यहां अर्थ हो रहा है। कर्मों को त्यागने मात्र से, ऐसा आपको अर्थ इसका समझना है, संन्यसनादेव है। आगे है देखिए यहां पर बच्चों अगला शब्द है सिद्धिम, तो इसका अर्थ हो जाएगा सिद्धि को, अर्थात साक्षात्कार रूप सिद्धि को।
आगे लास्ट है समाधिगच्छति। समधिगच्छति का मतलब हो गया प्राप्त होता है। क्या होता है? प्राप्त होता है, ऐसा इसका अर्थ है। इस तरह से बच्चों मैंने आपको जितने भी इसमें पद हैं सभी पदों का मैंने अर्थ आपको समझा दिया है। अब चलिए हम आपको इसका अन्वय बताते हैं, इसका अर्थ क्या है पूरे श्लोक का अच्छे से सुन लीजिए। इसका अर्थ हो जाएगा, मनुष्य कर्मों के न करने से निष्कर्मता को प्राप्त नहीं होता है, ये कहा जा रहा है। पुरुषः कर्मणाम अनारंभात नैष्कर्म्यम न अश्नुते, अर्थात मनुष्य कर्मों के नहीं करने से निष्कर्मता को प्राप्त नहीं होता है और कर्मों को त्यागने मात्र से न च संन्यसनादेव है, अर्थात कर्मों को त्यागने मात्र से भगवत साक्षात्कार रूप सिद्धि को प्राप्त नहीं होता है। सिद्धिम समधिगच्छति, यानी जो भगवत साक्षात्कार रूप सिद्धि है उसको प्राप्त नहीं होता है। इसलिए किसी भी मार्ग के अनुसार कर्मों को स्वरूप से त्यागने की आवश्यकता नहीं है, अर्थात हमें कर्मरत होना चाहिए, कर्म करना चाहिए, ऐसा इसका मतलब है बच्चों। ठीक है, अब इसमें से किसी भी तरह से यदि प्रश्न बनता है तो आपको वो समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि जब हमने एक एक शब्द का अर्थ बता दिया तो कोई भी प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए ऐसे। ठीक है ना, ऐसे करके हमारा ये तीसरा श्लोक कंप्लीट हो जाता है। चलिए अगले श्लोक की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। चलिए दोस्तों, अगला श्लोक हमारा है चार नंबर पे। चार नंबर श्लोक को देखते हैं। सबसे पहले हम इसका उच्चारण करेंगे। देखिए लिखा हुआ है, न ही कश्चित क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजहि गुणहि। अब इसको किस तरीका से हम इसका उच्चारण करेंगे छंद के हिसाब से, देखिए आप लोग भी साथ में बोलेंगे। न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत कार्यते हयवश कर्म सर्व प्रकृतिजै गुणै। इस तरह से आपको बोलना है, ठीक है ना। न ही कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत कार्यते हयवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजहि गुणैः।
ये हमारा वाचन हो जाता है। अब चलिए आगे हम इसका बता रहे हैं आपको पदच्छेद करके। इसमें जहां जहां पर विच्छेद संभव है वहां आपको हम विच्छेद करके बताते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अच्छे से सुन लो, अच्छे से देख लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्त जितने भी हैं सबको शेयर कर दो, ठीक है ना, सबको फायदा मिलना चाहिए यार, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा पद है न ही, अलग अलग पद हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में है कश्चित क्षणम अपि, तो यहां पर आप अलग कर सकते हैं, कश्चित धन क्षणम अपि मिलाएंगे तो सेम बनेगा, कोई इसमें यहां परिवर्तन नहीं हो रहा है। आप अलग अलग लिख लेंगे कश्चित और क्षणम अपि ऐसे। आगे है जातु, एक ही पद है। इसके बाद में है तिष्ठत्य कर्मकृत, यहां आपको संधि विच्छेद करने की आवश्यकता है, तो यहां पर लिखेंगे आप तिष्ठति धन अकर्मकृत, ये दो पद हैं यहां पर, अच्छे से समझ लेना, मैं नीचे लिखकर बता रहा हूं, आप अच्छे से देख लो। एक पद तो यहां पर है बच्चों तिष्ठति, एक तो ये पद हो गया तिष्ठति, दूसरा पद हो गया अकर्मकृत, अकर्म कृत, ऐसे ये हमारा दूसरा पद हो गया। इन दोनों पदों को जोड़ोगे तो हमारा ये वाला पद बन जाएगा तिष्ठत्य कर्म कृत। अब यहां हुआ क्या, यहां पर आपकी तिष्ठति धन अकर्मकृत में संधि हो गई यण संधि, और यण संधि से जो तिष्ठति में ई दिखाई दे रहा है इसका ये बन गया, इसीलिए तो बन गया तिष्ठत्य कर्मकृत, ठीक है ना, क्लियर है। आप इसको नोट कर लो, अच्छे से देख लो, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। चलिए मैं नीचे से मिटा रहा हूं जिससे कि थोड़ा हमें स्पेस मिल जाएगा नीचे वाली लाइन के लिए। देखिए अब चलो अगली लाइन में बता रहा हूं मैं आपको, नीचे वाली लाइन में, सेकंड लाइन में। अब देखो यहां है कार्यते, यूं कि तो ही रहेगा, इसमें कुछ भी आपको करने की आवश्यकता नहीं है। यहां देखो हयवशः, हयवशः, यहां आपको विच्छेद करने की आवश्यकता है। क्या करेंगे यहां विच्छेद, ही धन अवश है, यहां होगा विच्छेद ही धन ए वश है, ये इस तरीका से यहां विच्छेद होगा। अब यहां पर यण संधि हो जाएगी बच्चों, यण संधि हो जाएगी, ही में ई दिख रहा है, आगे आपको असमान स्वर दिख रहा है, एको यणची से एक स्थान यण स्याद अची संहितायाम विषय, एक के स्थान पर यण होता है ना, तो ई के स्थान पर यह हो जाएगा, तो बन जाएगा हय, हयवश है, हयवश है, हयवश है, इस तरीका से आपका रूप बन जाएगा। आगे है कर्म, यों की तो ही रहेगा। इसके बाद में अगला है हमारा सर्व है, तो सर्वे पद हमारा यों की तो ही रहेगा, क्योंकि ये हमारा स्वतंत्र पद है, इसमें कोई करने की आवश्यकता नहीं है कुछ भी। इसके बाद में है प्रकृतिजही गुण ही, यहां पर आप कर सकते हैं विच्छेद, यहां पर आप पद का विच्छेद कर सकते हैं। यहां दो पद आपके बनेंगे, कैसे कैसे बनेंगे मैं नीचे ही लिखकर बता रहा हूं, देखिए क्या पद बनेगा। प्रकर प्रकृतिजही एक बनेगा इस तरीका से, देखो प्रकृति जही, और एक बनेगा आपका गुण ही, ऐसे गुण ही। ये आपके दो पद हो गए, गुण ही, प्रकृत प्रकृतिजही गुण ही। इस तरीका से आपके यहाँ दो पद हो गए। इन दोनों को यदि आप मिलाते हैं तो यहाँ पर आपका ये वाला रूप बन जाएगा प्रकृतिजय प्रकृतिजैर गुण ही। यहाँ पर आपके ये विसर्ग संधि के अंतर्गत ऐसा रूप आपका बनता है, ठीक है ना। तो ऐसे करके यहाँ पर देखिए बच्चों, मैंने आपको जितने भी यहाँ विच्छेद हो सकते हैं वो मैंने सारे के सारे विच्छेद आपको समझा दिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपने अच्छे से सुना होगा, देखा होगा। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, काफी में नोट कर सकते हैं, बार-बार सुनते रहिए तो आपको निश्चित याद हो जाएगा, ठीक है। आगे चलिए, आगे मैं आपको अन्वय बता रहा हूं। अगला हमारा जो स्टेप है वो है अन्वय वाला। तो चलिए अन्वय की तरफ चलते हैं। मैं आपको यहाँ अन्वय इसमें नंबर डाल के बताऊंगा जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आएगी। अन्वय के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको चलना है ही, आपको लिखना होगा ही, ठीक है। ही का मतलब होता है क्योंकि। इसके बाद में आपको लिखना है कश्चित, क्या लिखना है कश्चित, तो ही पे एक नंबर हो गया, कश्चित पे दो नंबर, ही कश्चित। फिर लिखना है जातु, तीन नंबर, जातु, ठीक है ना। अर्थ में बाद में बता दूंगा सबके। इसके बाद में लिखना है क्षणमपि, चार नंबर पे लिखना है क्षणमपि। अब देखिए दोस्तों यहां पर हमारे चार पद हो जाते हैं, यानी कि हम हमने आपको चार नंबर डाल के बता दिए हैं। पहले नंबर पे ये ही आ गया, दूसरे पे कश्चित आ गया, तीसरे पे जातु आ गया, चौथे पे क्षणमपि आ गया। इसके बाद में पांचवा जो नंबर है वो आएगा अकर्मकृत, तो यहां पर आप लिखेंगे पांच नंबर अकर्मकृत, ठीक है। और फिर इधर लिखेंगे आप पांच के बाद में छह नंबर पे ने, ये स्टार्टिंग में आपका लिखा हुआ है ना ने, वो छह नंबर पे आएगा। और इधर आएगा आपका तिष्ठति, ये आएगा आपका सात नंबर पे। ऐसे करके हमारी पहली लाइन कंप्लीट हो जाती है फ्रेंड्स। यानी सात आपको पद इसमें लिखने होंगे, उनको एक साथ लिखना होगा नंबर के हिसाब से, एक लंबा सा वाक्य बन जाएगा, उसी को हम अन्वय कहेंगे। कैसे हो जाएगा मैं एक, एक बार बोल के बता रहा हूं। ही कश्चित जातु क्षणमपि अकर्मकृत न तिष्ठति, ये हमारा अन्वय हो गया पहली लाइन का, ठीक। आगे चलो, सेकंड लाइन में आपको लिखना होगा ही, यहां से आपको लिखना होगा आठ नंबर डाल के ही। इसके बाद में सर्व है, सर्व लिखना होगा नौ नंबर पे, ही सर्व है प्रक, प्रकृतिजयी, यहां लिखना होगा आपको प्रकृतिजयी। इसके बाद में गुण ही, ये पूरा का पूरा एक साथ मान लो आप, प्रकृतिजयी गुण ही। हालांकि अलग अलग लिखना है आपको, विच्छेद करके जो मैंने बताया ना उनको विच्छेद में ही लिखना है, ये ध्यान रखना, अन्वय के अंदर विच्छेद करके ही लिखना है आपको।
इसके बाद में लिखना है आपको अवश है। यहाँ ग्यारह नंबर पे अवश है, मैंने यहाँ भी विच्छेद करके बताया था, ही धन अवश है। इसके बाद में लिखना है आपको कर्म, ये वाला कर्म है ना, इसमें आपको बारह नंबर डाल के लिखना है कर्म है, और लास्ट में बचा हुआ है कार्यते, ये आपको तेरह नंबर पे लिख देना है। ऐसे करके हमारे एक से तेरह अंक हो जाते हैं और इसी के साथ में हमारा अन्वय कंप्लीट हो जाता है। इन सबको यदि आप क्रम से लिख दोगे तो आपका अन्वय बनके तैयार हो जाएगा और एक बड़ा सा वाक्य हो जाएगा, उसी को हम अन्वय कहेंगे। अब मैं बोल के बता रहा हूं एक साथ और स्क्रीन पर लिखा हुआ दिखा रहा हूं, देखिए। ही कश्चित जातु क्षणमपि अकर्मकृत न तिष्ठति, ही सर्वः प्रकृतिजहि गुण ही अवशः कर्म कार्यते। हो गया अन्वय ऐसे, और स्क्रीन पर भी दिख रहा है आपको अन्वय। ऐसे करके आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब चलते हैं आगे शब्दार्थ की तरफ। इसमें जितने भी हमारे शब्द हैं उन सभी शब्दों का मैं आपको अर्थ समझाता हूं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले है हमारा न। न का अर्थ होता है नहीं। इसके बाद में है ही। ही का अर्थ है यहां पर क्योंकि। क्या है? क्योंकि है यहां पर अर्थ। ही का मतलब है यहां पर क्योंकि। इसके बाद में आगे चलिए, आगे है कश्चित। कश्चित का अर्थ है कोई। कश्चित यानी कोई, या फिर कह सकते हैं कोई पुरुष। कश्चित यानी कोई या कोई पुरुष। इसके बाद में है क्षणमपि। क्षणमपि का मतलब होता है क्षण मात्र भी। क्या होता है? क्षण मात्र भी। ऐसे आप इसका अर्थ समझेंगे। इसके बाद में आगे चलिए फ्रेंड्स, आगे है जातु। जातु का मतलब कभी भी, ऐसा अर्थ होता है। जातु का अर्थ होता है कभी भी। क्या अर्थ होगा? कभी भी। ठीक, आगे है तिष्ठति। क्या है? तिष्ठति। तिष्ठति का यहां अर्थ है नहीं रहता है। तिष्ठति यानी नहीं रहता है या नहीं ठहरता है, ऐसा इसका अर्थ होगा। आगे है अकर्मकृत। अकर्मकृत का अर्थ होगा बिना कर्म किए, बिना कर्म किए, ऐसा अर्थ होगा इसका। मैं एक एक शब्द का अर्थ बता रहा हूं, कोई भी शब्द मैं नहीं छोड़ छोड़ रहा, इसलिए पूरे शब्दों का अर्थ समझ लो अच्छे से। आगे है कार्यते। कार्यते का अर्थ हो जाएगा फ्रेंड्स यहां पर करते हैं। कार्यते यानी करते हैं। इसके बाद में ही यानी आपको बता ही दिया क्योंकि, और फिर इसमें है आपका अवश है। अवश का मतलब परवश हुए, परवश हुए, ठीक है ना, दूसरे के वश में हुए, परवश हुए। ठीक, आगे लिखा हुआ है कर्म। कर्म का मतलब कर्मों को, सर्व यानी होता है आपका सभी, सभी लोग।
प्रकृतिजय। प्रकृतिजय का मतलब क्या हुआ? प्राकृतिक या प्रकृति से उत्पन्न। आगे है लास्ट गुण ही। गुण ही का मतलब गुणों के द्वारा, ठीक है, गुणों के द्वारा। इस तरह से बच्चों मैंने आपको सभी शब्दों का अर्थ समझा दिया है, अब कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको, ठीक है। मैं बिल्कुल कंप्लीट करके बता रहा हूं, बिल्कुल भी परेशानी नहीं हो आपको, इस तरीका से समझा रहा हूं मैं आपको, और बिल्कुल आसान तरीका से समझाने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं इस पूरे श्लोक का आपको अनुवाद बताता हूं, इसका क्या अर्थ है मैं आपको अर्थ समझा रहा हूं, सुनिए। कह रहे हैं तथा सर्वथा कर्मों का स्वरूप से त्याग हो भी नहीं सकता। मतलब तथा कह रहे हैं कि तथा सर्वथा कर्मों का स्वरूप से त्याग हो भी नहीं सकता, क्योंकि, अब इसका अर्थ सुनो आप, क्योंकि कोई भी पुरुष, हमने कहा ही कश्चित जातु क्षणमपि अकर्मकृत न तिष्ठति, क्योंकि कोई भी पुरुष किसी काल में क्षण मात्र भी बिना कर्म किए नहीं रहता है, बिना कर्म किए नहीं रहता। अकर्मकृत न तिष्ठति, बिना कर्म किए नहीं रहता। क्योंकि फिर आगे बता रहे हैं इसमें, क्योंकि कैसे नहीं रहता है कि ही सर्वः प्रकृतिजहि गुण ही एवशः कर्म कार्यते। निसंदेह सब ही पुरुष प्रकृति से उत्पन्न हुए गुणों के द्वारा परवश हुए से कर्मों को करते रहते हैं। मतलब कहने का यह हुआ कि प्रकृति से उत्पन्न हुए जो गुण हैं, उन गुणों के द्वारा हम परवश होते हुए कर्मों को करते हैं। उन्हीं कर्मों से हम परवश होते हैं, उन्हीं को हम करते रहते हैं, जो कि हमें प्रकृति से उत्पन्न हुए मिलते हैं, उनके द्वारा हम परवश हुए होते हैं, उनसे हम बंधे रहते हैं, उन्हीं कर्मों को हम करते रहते हैं। इस तरह से यहां पर इसका अर्थ हो जाता है। तभी तो मैंने कहा था कि सर्वथा कर्मों का स्वरूप से त्याग हो भी नहीं सकता, ऐसा इसका अर्थ हो जाता है फ्रेंड्स। ठीक है ना, दिक्कत नहीं है कोई भी। ठीक है फ्रेंड्स, यहां पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एकदम मैंने आसान तरीका से आपको समझा दिया है। मैं इसमें आपको ज़्यादा नहीं बता रहा हूं, कम कम बता रहा हूं। अब मैं इसमें एक और बता देता हूं, ठीक है ना, एक बहुत हो जाएगा, तीन इसमें एक साथ।
तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा ये वाला श्लोक कंप्लीट हो जाता है। अब चलिए आगे अगले श्लोक पर चलते हैं। एक श्लोक मैं आपको और बता रहा हूं, बस सिर्फ एक और बताऊंगा, उसके बाद में मैं आपको जो भी श्लोक बच रहे हैं उनको अगली क्लास में बताऊंगा। तो चलिए एक श्लोक और देख लेते हैं। अब चलिए दोस्तों हम चलते हैं अगले श्लोक की तरफ। हमारा श्लोक है पांच नंबर का श्लोक है। तो पांच नंबर श्लोक को सबसे पहले तो हम वाचन करेंगे, उसके बाद में इसका विच्छेद करेंगे, अन्वय करेंगे, शब्दार्थ और अनुवाद करेंगे। देखिए एक बार ऐसे पढ़ के बता रहा हूं। तस्मादशक्त है, तस्मादशक्त है सततम कार्यम कर्म समाचरे असक्तो हयाचरण कर्म परमापनोति पुरुष है। ठीक है, अब इसका हम वाचन करेंगे छंद के अनुसार। चलिए, तस्मादशक्तः सततं कार्यं कर्म समाचर असक्तो हयाचरण कर्मा परमाप्नोति पुरुषः। इस तरह से आप इसको बोल सकते हैं। तस्मादशक्तः सततं कार्यं कर्म समाचरः असक्तो ह्याचरण कर्म परमाप्नोति पुरुषः। कैसे भी बोल सकते हो, मजा आना चाहिए आपको। आनंद के साथ में बोलिए, मस्ती के साथ में याद करिए आप, बहुत अच्छा लगेगा और बहुत अच्छे से याद होगा। ठीक है, चलिए ये तो हमारा वाचन हो गया। अब इसमें संधि विच्छेद कर लेते हैं। जहां जहां पर आवश्यकता होगी वहां पर हम संधि विच्छेद करके आपको बता देते हैं। सबसे पहला हमारा पद है तस्माद शक्त है। यहां पर आपको संधि विच्छेद करने की जरूरत है। यहां दो शब्द हैं आपके, तस्मात धन ए सक्त। मैं नीचे लिख रहा हूं, देखिए आप, तस्मात धन ए सक्त है, ये हमारा पहला पद कंप्लीट हो गया। तस्मात धन असक्त है हो गया। इसके बाद में सततम यो की तो ही रहेगा, कार्यम यो की तो ही रहेगा, कर्म यो की तो ही रहेगा, समाचरह यो की तो ही रहेगा। तो हमारी पहली लाइन कंप्लीट हो जाती है। पहली लाइन में केवल एक ही हमारा पद है जहां पर हमें पदच्छेद करने की आवश्यकता है, वो मैंने आपको यहां करके बता दिया है। ठीक है ना, तस्मात धन असक्त है। अब यहां पर आप संधि करेंगे जस्त्व संधि। जस्त्व संधि में फ्रेंड्स क्या होता है, जो वर्ण हमारा है पहला उसका तीसरा बन जाता है। तो यहां तय की जगह दे हो गया, तय थे दे, तीसरा बन गया, तो समझ जाना जस्त्व संधि हो गई। जैसे जगदीश होता है, वागीश होता है, इस तरह से।
ठीक है, तो अब समझ गए आप, इसको मैं मिटा देता हूं और दूसरी लाइन को मैं समझाता हूं। देखिए नीचे से मिटा रहा हूं और अगली जो हमारी लाइन है इसको हम समझते हैं। इसमें लिखा हुआ है असक्तो, असक्तो। यहां पर आप असक्तो में असक्त ऐसा कर सकते हैं, वो जो ओ दिखाई दे रहा है इसको आप विसर्ग बना सकते हैं, क्योंकि विसर्ग के स्थान पर ही ओ हुआ है। ठीक, ये कर सकते हैं आप। इसके बाद में हमारा पद है हयाचरण कर्म। यहां पर आपको विच्छेद करना होगा, यहां पर विच्छेद करने की आवश्यकता है। कैसे करेंगे भाई? तो यहां करेंगे ही धन आचरण। मैं लिख के बता रहा हूं कैसे यहां विच्छेद होगा। बहुत ही अच्छा हमारा पद है। यहां विच्छेद करने के लिए देखिए सबसे पहले लिखेंगे ही, ही धन आचरण, ही धन आचरण, ये आपको लिखना होगा। अब ही हो गया, इधर आचरण हो गया, यहां पर आपकी यण संधि हो जाएगी। ही में जो ई है ना, इस ई को ये बन जाएगा और फिर मिला दीजिए तो बन जाएगा ह्या, हियाचरण कर्म, हियाचरण हिया, हिया, ठीक है ना, ही से हिया बन गया, हिया, ऐसे। क्लियर है सबके? आगे चलो, मिटा रहा हूं मैं इसको, अब दिक्कत हो तो बता सकते हैं, कमेंट कर लीजिए आप। ही धन आचरण बन गया ना, यण संधि, ऐसे। अब देखो आगे चलो, आगे हमारा पद हो गया एक, तो ये कंप्लीट हो गया, कर्म है, कोई दिक्कत नहीं है। परमापनोति, अगला है परमापनोति। यहां पर आप टुकड़ा कर सकते हो, परम धन आपनोति लिख सकते हैं, परम धन आपनोति, ऐसे आप लिख सकते हैं, परम धन आपनोति। और लास्ट है पुरुष है, हो गया, ये लो, हो गए विच्छेद आपके। कहां दिक्कत आई इसमें बताओ, कितने आसान तरीका से मैंने बता दिया आपको। परम धन आपनोति, यहां पर हालांकि परिवर्तन कुछ नहीं हुआ है, परम हो गया एक शब्द और एक शब्द आपनोति हो गया, दोनों का यहां पर वर्ण संयोग हुआ है सिर्फ, परमापनोति ऐसे, ठीक है ना। तो इस तरीका से बच्चों मैंने यहां पर सभी पदों में विच्छेद बता दिया, जहां जहां विच्छेद हो सकता है। ये जरूरी नहीं कि हर पद में विच्छेद हो, अरे जहां सार्थक विच्छेद हो सकता है वहीं तो करेंगे हम, सब जगह थोड़ी ना करेंगे। चलो आगे चलते हैं। अब मैं आपको इसमें जितने भी शब्द हैं उनका अर्थ बताता हूं। चलो सबसे पहले लिख रहा है तस्मात। तस्मात का अर्थ है इसलिए, हो गया पद एक, याद रखना, तस्मात यानी इसलिए। फिर है असक्त है, असक्त का अर्थ होता है अनासक्त होकर, असक्त का अर्थ होता है अनासक्त होकर के, क्या होकर के? अनासक्त होकर के, ठीक है ना। आसक्त का उल्टा है अनासक्त। आगे है सततम, सततम का मतलब लगातार या निरंतर, क्लियर। फिर है कार्यम यानी कार्य या करने योग्य काम।
कर्म यानी कर्म होता है या काम होता है। समाचरे, समाचरे का मतलब कर, समाचरे का मतलब कर या करो, ऐसा इसका अर्थ है। समाचर यानी कर, ठीक है ना। ऐसे हमारी एक लाइन कंप्लीट हो गई। आगे चलो, ए सक्तो, ए सक्तो, तो असक्त का मतलब बता ही दिया, अनासक्त, अर्थ हो गया अनासक्त है। फिर है यहां पर है ही धन आचरण धन कर्म, तीन शब्द छुपे हुए हैं। तो ही का मतलब मैंने बताया क्योंकि, ही यानी क्योंकि होता है, ठीक है ना। और यहां आचरण, आचरण का मतलब क्या होता है बताओ? तो आचरण का मतलब हो जाएगा करता हुआ, आचरण यानी हो जाएगा करता हुआ, और कर्म यानी कर्म हो जाता है या फिर काम हो जाता है। फिर आगे है परमापनोति, तो यहां पर देखो बच्चों, एक शब्द है परम और दूसरा है आपनोति। तो पहला शब्द बता रहा हूं मैं, मैंने आपको दो टुकड़े करके बताया कि नहीं। तो एक है परम, परम का मतलब परमात्मा को होता है, परम यानी परमात्मा को, और आपनोति यानी प्राप्त होता है, और पुरुष का मतलब पुरुष होता है या मनुष्य होता है। ऐसे अब बताओ कहां दिक्कत आई इसमें? अच्छे से समझ गए ना सारे शब्द, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको इसमें, ठीक है बच्चों। अब चलिए इसका मैं अर्थ समझा रहा हूं आपको, अर्थ देख लीजिए। अर्थ मैं आपको अन्वय के हिसाब से बता रहा हूं। तस्मात् असक्तः सततम कार्य कर्म समाचरः, अर्थात इस कारण तू अनासक्त हुआ, निरंतर कर्तव्य कर्म का सम्यक रूप से आचरण कर। क्या कहा? सम्यक रूप से आचरण कर, यही तो लिखा है संस्कृत में। तस्मात् असक्तः सततम कार्यम कर्म समाचरः, ठीक है ना। तो इसका मतलब हो गया कि इस कारण तू अनासक्त हुआ, निरंतर कर्तव्य कर्म का सम्यक रूप से आचरण कर। क्योंकि आगे बता रहे हैं, क्योंकि अनासक्त पुरुष कर्म करता हुआ परमात्मा को प्राप्त करता है। संस्कृत में लिखा हुआ है ही असक्त पुरुषः, यानी अनासक्त पुरुष कर्म आचरण अर्थात कर्म करता हुआ परम परम आपनोति अर्थात परमात्मा को प्राप्त होता है, परमात्मा को प्राप्त करता है। इस तरह से इसका अर्थ हो जाता है बच्चों। उम्मीद करते हैं आपको इसका अर्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। इस तरह से हम एक एक श्लोक को आपको अच्छे से बताते चलेंगे, पूरा आपका पाठ यूं ही हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा।
तो इस तरह से दोस्तों हमारी क्लास कंप्लीट हो जाती है। आज मैंने आपको इस क्लास में बताए तीन श्लोक और तीनों श्लोकों को मैंने बहुत ही आसान तरीका से, जबरदस्त तरीका से, रोचक तरीका से आपको बताने का प्रयास किया और आशा करते हैं आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आप कमेंट करके हमें बताना कि आपको ये हमारा जो तरीका है वो कैसा लगा, हमने जो पढ़ाया वो कैसा लगा आपको, हमारा प्रयास आपको कैसा लग रहा है। अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और कोई भी आपका सवाल है, कोई भी डाउट है आपका किसी भी तरह का, तो जरूर आप कमेंट में लिखना, आपके हर सवाल का जवाब आपको दिया जाएगा दोस्तों और संतुष्ट किया जाएगा आपको। अच्छे से तैयारी में लगे रहे, सबके लिए शुभकामनाएं। जय हिंद, जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम। सबके लिए पुनः शुभकामनाएं और लगातार ऐसे ही जुड़े रहिए आप और यूं ही अपनी फैमिली को आप एक, एक विशाल फैमिली के रूप में आप इसको बढ़ाते रहिए। सबके लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद सबके लिए।